वेल बच्चों, अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं या अगर आप लोग सीबीएसई बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखिएगा, बिकॉज बहुत ही मेजर यहाँ पे चेंजेस किया गया है from the education department, irrespective कि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप बोर्ड्स के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जी। और इससे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है NEET 24 वाले एग्जामिनेशन पे या जेईई के एग्जामिनेशन पर जी। तो आज एक नोटिस आया, क्या नोटिस आया कि जो सीबीएसई बोर्ड एग्जाम है अब वो साल में दो बारी कंडक्ट करवाया जाएगा, और सिर्फ कंडक्ट ही नहीं करवाया जाएगा, यहाँ पे सिलेबस में ही बदलाव किया जाएगा। न्यू प्रकार की एनसीईआरटी, एनसीईआरटी अभी आएगी। प्रीवियसली हमने देखा कि पिछले साल एक न्यू एनसीईआरटी आ चुकी है, लेकिन ये कह रहे हैं कि फिर से एक न्यू एनसीईआरटी आएगी। पूरी बातें क्या है, आइए एकदम बुलेट पॉइंट में हम लोग इसको समझते हैं। इस वीडियो को आप लोग 1.5x के स्पीड पर लगा दीजिए सो that कि आपके टाइम की बचत हो पाए जी। देखिए सबसे पहले आज क्या हुआ, इसको ना मैं एकदम बुलेट पॉइंट में आपको लेकर आया हूं जी। देखिए तो Union Education Ministry on Wednesday launch the new curriculum framework for the school education in sync with the National Education Policy 2020। देखो तो जो यूनियन एजुकेशन मिनिस्ट्री है उन्होंने एक नया एजुकेशन का फ्रेमवर्क रिलीज किया इन सिंक विद दी आपका जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आया था उसके सिंक्रोनाइजेशन में एक नया एजुकेशन पॉलिसी को रखा गया। क्या रखा गया देखो अब क्या क्या इस करिकुलम में क्या क्या बदलाव हुआ है जी। सबसे पहला बदलाव ये हुआ है कि boards examination to be conducted twice a year and student will be allowed to retain the best score. इसका मतलब क्या है समझिए, साल में दो बार एग्जाम होगा, समझिए एक बारी तुम्हारा जून में हो गया, एक बारी तुम्हारे पास जनवरी में हो गया। समझिए कि जून वाले में मेरे को 98% आया है, मैं मान के चल रहा हूं, और मेरे को जनवरी वाले में 86% आया है, तो मैं मेरे जहां पर मेरा अच्छा नंबर है मैं उसको रिटेन करके मेरा मैं मार्कशीट बनवा सकता हूं जी। ये पहला एक आया है जी। दूसरा क्या, अब board exam will assess understanding achievement of the competency than the month of coaching and memorization. देखो यहां पर फोकस किया गया है कि सिर्फ रटने वाले पर ज्यादा फोकस ना किया जाए, जहां पर आपकी स्किल को डेवलप किया जाए, आपके कॉन्सेप्ट को बिल्ड किया जाए, यहां पर ऐसा फोकस किया गया। अब इसको करने के लिए सरकार क्या करने वाली है जी। अच्छा, choice of subject in the class 11th and 12th will not be restricted to a streams. अब फॉर एग्जांपल अगर आपको याद होगा तो क्या होता है कि अगर आपने साइंस ले लिया तो आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और आपका जो एडिशनल सब्जेक्ट है वो पढ़ना है आपको, ठीक है। लेकिन अगर आप साइंस स्ट्रीम से हो लेकिन आपको लग रहा है कि मेरे को ज्योग्राफी बहुत पसंद है, तो आप लोग यहाँ पे ज्योग्राफी को भी रख सकते हो अपने क्लास ट्वेल्थ में और इलेवेंथ के अंदर जी, है ना, ठीक है। Student to gets a flexibility to choose. अभी ना 2020 वाले पॉलिसी में बोला गया था कि आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी चूज करने के लिए, अब वो इसको इंप्लीमेंट करने के लिए तैयार हो चुके हैं जी। अच्छा, अब class 11th and 12th student need to study a two language, at least one language must be Indian. अब फॉर एग्जांपल समझिए, पहले से भी था कि भैया आपको दो लैंग्वेज पढ़ना है, तो बच्चे हिंदी और इंग्लिश पढ़ते थे। अब ये कह रहा है कि आपको एटलीस्ट इसमें से एक लैंग्वेज आपका इंडियन होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल कि मेरे को हिंदी बहुत पसंद है तो मैं हिंदी पढ़ूंगा, लेकिन मुझे फ्रेंच बहुत पसंद है, ओके, तो मैं क्या कर सकता हूं कि मैं हिंदी और एक मैं फ्रेंच लैंग्वेज भी ले सकता हूं, या मैं इंग्लिश या फ्रेंच पढ़ सकता हूं। तो एटलीस्ट पहले क्या था कि आपको दो आपको लेना था, आपके पास एटलीस्ट दो आपके पास लैंग्वेज होने चाहिए, तो इसमें से एटलीस्ट आपका एक जो है वो इंडियन होना चाहिए। आपका दोनों भी इंडियन हो सकता है, चलेगा, लेकिन किसी को अगर फॉरेन लैंग्वेज अगर रखना है, जर्मन रखना है या फ्रेंच रखना है तो वो रख सकते हैं जी। इसके बाद अब यहां पर एक बहुत मेजर बात बोली गई है, क्या बोली गई है? Additionally a text book to be develop for 2024 academic session. ये लाइन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इरिस्पेक्टिव किस स्ट्रीम से हो, आपके लिए एक नई प्रकार की टेक्स्ट बुक बनाई जाएगी जो कि basically concept based text book होगी। ऑलरेडी अभी तो टेक्स्ट बुक में बनाया गया था, लेकिन ये टेक्स्ट बुक क्यों बनाया गया था, उसका रीजन क्या दिया था उन्होंने कि हम लोग कोविड को देखते हुए बर्डन जो था, स्ट्रेस था बच्चों का, वो कम करने के लिए हम लोगों ने टेक्स्ट बुक बनाया था। अब एक न्यू प्रकार की टेक्स्ट बुक बनाया जाएगा जो कि 2024 एकेडमिक सेशन से आपका अप्लाई हो जाएगा जी, ठीक है। इसके बाद अच्छा, current practice of covering the text book in the classroom will be avoided. जैसे कि अभी रटवाते हैं ना, वो सबको अब अवॉइड किया जाएगा, पीपीटी बेस्ड लर्निंग के ऊपर ज्यादा फोकस किया जाएगा जी। अब देखो, school school boards to develop a capacities to offer on demand exam in due course of time. For example आप समझिए, ये बहुत मेजर चेंज हुआ है जी। पहले क्या था कि हमारी दिवाली की छुट्टी के पहले की पेपर होगी और गर्मी की छुट्टी के पहले पेपर होती थी और तुम्हारी ठंडी में पेपर होती थी, ऐसे पेपर चलती थी, स्टेट बोर्ड या तुम्हारी सीबीएसई बोर्ड हो। अगर अब बच्चे अगर ये कहते हैं स्कूल को कि सर अभी हमारा ऑन डिमांड तुम पेपर ले लो, तो आप ऑन डिमांड पेपर का भी रिक्वेस्ट आप लोग कर सकते हो। मेजोरिटी ऑफ वोट्स के बेसिस पर स्कूल आप ऑन डिमांड पेपर भी कंडक्ट करवा सकते हैं, इरिस्पेक्टिव की कोर्स कितना हुआ है कितना नहीं हुआ है जी, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद boards exam test developer evaluators to go through a university certified courses before taking up this work. अब जो पेपर चेक होगा ना, तो जो भी तुम्हारी यूनिवर्सिटी ने एक नॉर्म सेट किया होगा उसी हिसाब से पेपर को भी चेक किया जाएगा जी। तो ये यहां पर फ्रेमवर्क को डेवलप किया गया है सीबीएसई के अंडर में। अब सवाल ये आ रहा है कि सर इससे NEET 24 वालों क्या फर्क पड़ने वाला। देखो NEET 24 वालों एकदम कंफ्यूज बच्चे हैं, उनको ये नहीं पता है कि सर 24 का एग्जाम कौन कंडक्ट करवाएगा, एनएमसी कंडक्ट करवाएगा, एनटीए कंडक्ट करवाएगा। अभी तक हमें यह भी नहीं पता है कि सर हम लोग न्यू एनसीईआरटी को फॉलो करें या पुरानी एनसीईआरटी को फॉलो करें। तो जितने ही बच्चे जो 24 के लिए तैयारी करें, तो मेरी आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, आप लोग इस बात पे फोकस करेंगे क्या कि अभी फॉर now आप लोग ओल्ड एनसीईआरटी को ही पढ़िए, बिकॉज आपके लिए अभी तक कुछ भी बदलाव नहीं किया गया, सिर्फ और सिर्फ अभी सीबीएसई वालों के लिए किया गया। दूसरी बात क्या, आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए वेट कीजिए एनटीए और एनएमसी की, कि एक बार उनका नोटिफिकेशन आ जाए उसके बाद ही आप लोग कुछ भी डिसाइड कीजिएगा, ठीक है। ये बात। इसके साथ साथ अगर आप 24 की एग्जाम देने वाले हैं नीट की, तो हम लोगों ने सर ट्वेंटी फिफ्थ से लेके आपके पास थर्टी फर्स्ट तक एक वीक के लिए one of the best session schedule किया हुआ है। इसमें क्या है, ट्वेंटी फिफ्थ को हम लोग करने वाले हैं सारे डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन, ट्वेंटी सिक्स को हम लोग cell disease gland based questions, ट्वेंटी सेवन को numerical bold word based questions hundred hundred MCQs होंगी। ये अनअकैडमी की फ्री स्पेशल क्लास में होगी, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है मेरे प्यारे बालकों, जाके अभी एनरोल कर लीजिएगा। अगर तुम इस टेस्ट के लिए तैयार हो, हैशटैग तैयार कमेंट सेक्शन में भर दीजिएगा जी, ठीक है। वैसे 28, 29, 30 और 31 के लिए पूरा का पूरा शेड्यूल्ड आपका कर दिया गया क्लास, तो एक ही लैंडिंग पेज है, वहां पे जाके आप लोग एनरोल कर लीजिए। इसके साथ साथ टेलीग्राम पर अब कोई भी क्लासेस की लिंक नहीं आ रही है, सारी लिंक आपको अब मेरे कम्युनिटी टैब पर मिलने वाली है और कम्युनिटी टैब अनअकैडमी का है जो कि टेलीग्राम की तरह ही है। आप लोग जाके मुझे यहां पर भी फॉलो कीजिए, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है या मैसेज में पिन किया होगा, जाके आप लोग मुझे यहाँ पे फॉलो कर लीजिए। और एक सबसे मेजर यहाँ पे आप लोग के लिए अपडेट ये है कि हम लोगों ने क्या कहना मुन्ना कि Chapter wise PYQs आपका एक जगह पे सेग्रीगेट कर दिया है जी, ठीक है। अगर आपको Chapter wise अगर PYQs अगर प्रैक्टिस करना है तो आप लोग कर सकते हो, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, फ्री एकदम, एक रुपया भी आपको देने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है जी। वैसे ही अगर तुम चाहते हो कि भाई मेरे को तो Chapter wise आता है, मुझे ईयर वाइज प्रैक्टिस करना है जी, तो पिछले 12 साल का पेपर, पिछले 12 साल का जो पेपर है उसको भी हम लोगों ने यहाँ पे डलवा दिया है, तो जरूर से जाके आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा और अपने इस क्या कहते हैं ट्वेंटी फोर की प्रिपरेशन को आप लोग स्ट्रॉन्ग कीजिए। आई होप कि ये तुमको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कुछ अभी भी डाउट है do let us know in the comment section. मिलते हैं अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस नहीं। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।